<clears throat> देखिए टॉपिक क्या कह रहा है कि bar magnet as an equivalent solenoid या solenoid as a bar magnet. मतलब बताना यह है कि जो Solenoid होता है, जनरली हमने क्या पढ़ा है कि Solenoid के अंदर हम मैग्नेटिक फील्ड निकालते थे। वे Solenoid क्या होता था, एक कॉयल होती थी ऐसे, मतलब हेलिकल, हेलिकल वाली स्प्रिंग टाइप की, और उसमें अगर आप आई करंट फ्लो कराते थे तो उसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड क्या होता था, B is equal to mu naught N I, यही है ना, जहां एन क्या था, number of turns per unit length, ये एन था। तो हमने पढ़ा कि भाई Solenoid के अंदर मैग्नेटिक फील्ड होता है म्यू नॉट एन आई। अभी ये नहीं पढ़ना है, ये कह रहे हैं कि एक्चुअली में जो Solenoid है ना वो एक Bar magnet तरह बिहेव करता है, उसके बारे में बात करनी, ठीक है। तो जरा देखिए हम करेंगे कैसे इस टॉपिक को, ध्यान से समझिएगा। ये टॉपिक एक्चुअली में केवल एनसीईआरटी में हमको दिखा और बुक में ये टॉपिक नहीं है, ठीक है। इसको प्रूफ कैसे किया जाए, थोड़ा टेक्निकल प्रूफ है, ध्यान से सावधान। देखो ये एक Solenoid है, ये Solenoid बनता कैसे है, इतना गंदा बन रहा है, अरे ठीक जैसा है, मतलब साफ साफ है ये <clears throat> मान लेते हैं। <clears throat> इसके ऊपर हम क्या करेंगे, ऐसे कॉयल लपेटेंगे, ठीक है, ऐसे इसमें हमने कॉयल लपेट दी ऐसे, और इसमें करंट फ्लो करा दी। करंट ऐसे फ्लो हो रही है, ऐसे ऐसे फ्लो कराते हैं, ऐसे करंट, ऐसे करंट फ्लो करा रहे हैं, ऐसे करंट दिखा दी हमने, मतलब इसके अंदर से करंट आई है ऐसे, और ऐसे जाके फिर इसके अंदर जाएगी तो ऐसे करंट फ्लो हो रही है, ऐसे करंट इसमें फ्लो हो रही है। <clears throat> तो बताना ये एक जो, ये जो Solenoid है ना, ये एक Bar magnet तरह बिहेव कर रहा है। तो इसके लिए हम क्या करें, इससे थोड़ी दूरी पर एक मैग्नेटिक फील्ड निकाल लेते हैं, ठीक है। ये इसकी एक्सिस है, ये इसकी एक्सिस है। अब देखिए अगर यहां से कोई बैठ करके व्यक्ति देखेगा, ठीक है, तो यहां पर करंट ऐसे दिखाई पड़ रही है ना, ऐसे, ये कौन सा वाइज है, तो ये कौन सा पोल हो जाएगा, साउथ पोल। और यहां से देखेगा इस तरफ से तो ऐसे होगी, कौन सा वाइज होगा, तो उधर कौन सा पोल होगा, नॉर्थ पोल। मतलब अगर करंट ऐसे फ्लो हो रही है क्लॉकवाइज तो कौन सा पोल होता है, साउथ पोल। और अगर करंट ऐसे फ्लो हो रही है तो कौन सा पोल होता है, नॉर्थ पोल होता है। यानी एक एंड इसका साउथ है और एक एंड इसका नॉर्थ है। तो सिंपल सी बात, एक Bar magnet तरह बिहेव कर रहा है, ठीक है। अच्छा, अब इसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड निकाला कैसे जाए। अब प्रॉब्लम यहां पर एक आ रही है हमारे पास, हमने किसी सर्कुलर कॉइल के एक्सिस पर मैग्नेटिक फील्ड का फार्मूला पढ़ा है। हमने पढ़ा है कि अगर एक सर्कुलर कॉइल है और उससे एक्स डिस्टेंस पर, एक्स है ना, एक्स डिस्टेंस पर हमको मैग्नेटिक फील्ड निकालना है और इसकी रेडियस है आर, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड का फार्मूला क्या था जरा बताएं। म्यू नॉट हमें याद नहीं है, mu naught N I R square upon two x square plus R square to power three by two, ठीक है। यही फार्मूला होता है ना, mu naught N I R square upon two, N capital लिख दीजिएगा, टोटल नंबर ऑफ टर्न्स हैं, ये फार्मूला पढ़ा है ना आपने। तो अगर इसको ध्यान से देखें तो एक सर्कुलर कॉइल है कि नहीं है। अच्छा, अगर एक ही जगह एन कॉइल्स ऐसे एन टर्न्स होते तो एक कॉइल मान लेते मोटी सी, और यही फार्मूला यहाँ अप्लाई कर देते, लेकिन मजबूरी एक कॉइल यहाँ से यहाँ तक फैली हुई है, तो इस मेथड से तो हम ये वाला फार्मूला तो यहाँ एप्लीकेबल होगा नहीं। समझ में आ रही बात नहीं आ रही भाई? ये कॉइल यहाँ से यहाँ तक फैली हुई है ना, तो कैसे इसको हम अप्लाई करें? तो देखिए इसका तरीका क्या होता है, ये फार्मूला कहीं नोट कर लेते हैं। B is equal to mu naught N I R square upon two x square plus R square to power three by two, ठीक है। अब जरा देखिए ध्यान से, इसका मैग्नेटिक फील्ड निकालेंगे कैसे हम। पहले इसका डायग्राम समझ लीजिएगा। हमने इसकी जो लेंथ मानी है Solenoid की कितनी मानी है, टू एल। बिल्कुल हम मैग्नेट तरह बिहेव कर रहे हैं ना, मैग्नेट तरह बिहेव कर रहा है, तो मैग्नेट में एक पोल होता है साउथ, एक पोल होता है नॉर्थ, तो मैग्नेटिक डाइपोल हो गया ना, तो डाइपोल की लेंथ क्या मानी जाती है, टू एल। ये इसका मिड पॉइंट है, प्लस समझ लीजिए बाद में करिएगा, ये इसका मिड पॉइंट है, यानी आधी दूरी यहाँ पर एल हो जाएगी और आधी दूरी इधर की एल हो जाएगी। आप टू एल ना मानो, एल एल मान लो, ऐसे ज़्यादा ठीक रहेगा, ठीक है। अब डायग्राम जैसा बुक में बना वैसा बना लीजिएगा उठा करके। <clears throat> ये इसका मिड पॉइंट है, ये इसका मिड पॉइंट है और इसके मिड पॉइंट से आर डिस्टेंस पर एक पॉइंट है यहाँ पर पी, जहां पर मैग्नेटिक फील्ड हमको निकालना है। डायरेक्शन क्या होगी उसके बारे में बाद में बात करेंगे हम, डायरेक्शन क्या होगी मैग्नेटिक फील्ड की उसके बारे में बाद में बात करेंगे। देखिए मैग्नेटिक फील्ड हम निकालें कैसे, <clears throat> देखो ध्यान से, सावधान। देखिए यहां से यहां पे बहुत सारी कॉइल है ना, किसी एक कॉइल की वजह से मैग्नेटिक फील्ड निकाल लें, किसी एक कॉइल कॉइल <clears throat> की वजह से हम मैग्नेटिक फील्ड निकाल लें और बाद में यहां से यहां तक उसको उठा के प्लस कर दें, वह इंटीग्रेट कर दें। तो देखिए हमने क्या किया, इसके मिड पॉइंट से, मिड पॉइंट से एक्स डिस्टेंस पर एक कॉइल हमने ये ली, ये एक्स यानी कुल मिलाकर के ऐसे इतनी लंबा, इतनी मोटी एक कॉइल ले ली हमने, इसकी मोटाई कितनी ले ली हमने, dx, ठीक है। जो यहां से कितनी दूर था, यहां से x दूरी पर। डायग्राम समझ में आ रहा नहीं आ रहा है, x दूरी पर है, इसमें समझ में आ रहा नहीं आ रहा, आ ही रहा होगा, हो सकता ना आ रहा हो, हम जरा इसको साफ साफ लिखते हैं। <clears throat> यानी ये जो हमने कॉइल ली है इसकी लेंथ कितनी ली है हमने, dx, और यहां से कितनी दूर है ये, x दूरी पर है, ठीक है। ये छोटी सी कॉइल है ना, इसमें कितने टर्न होंगे, इसकी वजह से हम यहाँ मैग्नेटिक फील्ड निकाल लेते हैं, ठीक है। तो पहले ये जो आपने छोटी सी कॉइल ली है, छोटा टुकड़ा लिया है आपने, इसमें नंबर ऑफ टर्न्स कितने होंगे, number of turns, number of turns, यानी इतनी ये नज़दीक है कि ये बहुत एक ही कॉइल है, बहुत सारे टर्न उसमें होंगे ना। भाई जब आप ये वाला टॉपिक प्रूफ किए थे magnetic field on the axis of circular coil, तो उस कॉइल में बहुत सारे टर्न्स थे ना, लेकिन बहुत सारे टर्न्स इतने थे फिर भी वो एक कॉइल मानी जाती थी ना। तो हमने dx लेंथ की एक कॉइल मान ली, छोटा सा पार्ट ले लिया, इसमें नंबर ऑफ टर्न्स कितने होंगे, number of turns in length dx, in length dx कितने होंगे बताएं, एन डी एक्स पक्का,
Number of turns per unit length.
हाँ वही स्मॉल एन मानते हैं ना भाई, Solenoid में क्या मानते हैं स्मॉल एन को, नंबर ऑफ टर्न्स, तो इसमें N D x number of turns है, है ना। अब जरा समझिएगा, इस कॉइल की यहां से दूरी कितनी है, ये जो कॉइल आपने मानी है इसकी यहां से दूरी कितनी है, R minus X, R minus X है ना, ये एक्स हटा दीजिए, यहां से दूरी आपने आर मानी ना मिड पॉइंट से, ये मिड पॉइंट इसका था, यहां से आपने दूरी मानी है ना, तो आर, अच्छा आर बहुत बड़ी वैल्यू है, एक्स बहुत स्मॉल वैल्यू है, एल बहुत स्मॉल वैल्यू है, आर सबसे बड़ी वैल्यू है। तो magnetic field at the point P due to this small, क्या लिख, क्या लिखें इसको, लेंथ एलिमेंट ले लें, क्या स्टेटमेंट लिखें इसको, ड्यू टू सर्कुलर एलिमेंट, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड, समझ में बात आ रही है हम क्या कह रहे हैं, at P due to small circular element, element इसको हम मानेंगे डीपी। अब जरा फार्मूले पे जोर करते हैं, वहां पर म्यू नॉट है तो यहां भी म्यू नॉट आएगा, वहां पर एन है, एन है नंबर ऑफ टर्न्स। ये जो सर्कुलर एलिमेंट लिया है इसमें कितने नंबर ऑफ टर्न्स हैं, हैं N X, N D X, तो यहां लिखेंगे एन डी एक्स, ठीक है, इंटू आई, करंट कितनी है आई, इंटू आर स्क्वायर। अब इसकी रेडियस आपने जो मानी हो, जैसे आपकी बुक में ए माना गया है तो आप इसकी रेडियस क्या मान लीजिएगा, यहां पर ए मान लीजिएगा, ठीक है। तो आर स्क्वायर बोले तो ए स्क्वायर अपान, चूंकि आर हमने स्मॉल डिस्टेंस मानी है ना, इसलिए हम जानबूझ के इसको ए मान रहे हैं, अपान टू।
एक्स स्क्वायर क्या होता था यहाँ पर? <clears throat> एक्स स्क्वायर ये दूरी होती थी ना, यहाँ से, यहाँ से इसकी दूरी कितनी है, आर माइनस एक्स, तो आर माइनस एक्स का होल स्क्वायर और plus R square, R square बोले तो A square to power three by two. यहां तक बात समझ में आ गई? हम्म, नोट करिए, इसको थोड़ा रब करेंगे। तो ये मैग्नेटिक फील्ड आपने इस छोटे से सर्कुलर एलिमेंट की वजह से निकाला है ना, तो अगर magnetic field at the point P due to entire solenoid निकालेंगे, magnetic field at the point P, magnetic field at P due to entire solenoid, entire solenoid B निकालेंगे तो क्या करेंगे, इस डीबी को इंटीग्रेट कर देंगे। अब देखो डीबी, डीबी की जो वैल्यू है डीएक्स के टर्म में वेरी करी ना, डीएक्स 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 मान रहे हो, तो लेंथ के रेस्पेक्ट में करोगे ना, जरा समझिएगा, ले, आप डिस्टेंस ले कहाँ से रहे हो, यहाँ से ले रहे हो ना, तो यहाँ से जो इस तरफ की डिस्टेंस पॉजिटिव होंगी, इस तरफ की डिस्टेंस, तो यहाँ पर लिमिट क्या आएगी, माइनस एल से लेकर के एल के बीच में लेंगे, ठीक है। अब मैं डायग्राम रब कर दूं, डायग्राम काम खत्म हो गया है, डायग्राम बना लिया है सबने, ठीक है, इसको रब कर देते हैं तो डायग्राम का काम खत्म। <clears throat> देखिए, तो जब हम यहाँ पर b की वैल्यू निकालेंगे, b is equal to integral minus L to L, dB की वैल्यू क्या है, mu naught N D x I A square upon two R minus X का whole square plus A square to power three by two. एक कंफ्यूजन कभी कभी हो जाता है, समझिएगा, <clears throat> सावधान। ये जो ए स्क्वायर है ना, इधर देखिए, इसको टू पाई से मल्टीप्लाई कर दो तो क्या बन जाएगा, पाई ए स्क्वायर, और पाई से डिवाइड कर दो, कोई दिक्कत, तो जो पाई ए स्क्वायर हो जाएगा ऊपर वो क्या बन जाएगा, एरिया, और टू से मल्टीप्लाई कर दो, टू से डिवाइड कर दो, तो नीचे इधर बाहर mu naught upon four pi हो जाएगा। तो कभी-कभी जो कि जो कांस्टेंट होता है वो म्यू नॉट अपान, उसको अलग करने के चक्कर में वो पाई से मल्टीप्लाई करके उसको एरिया बना देते हैं, तो उसमें कंफ्यूज ना होना, कहीं कहीं टॉपिक में लिखा होगा। अब जरा समझिए इसको इंटीग्रेट कैसे करें, चूंकि यहां पर आर के साथ कौन-कौन है, आर के साथ एक्स है और ए है, और एक्स की जो वैल्यू है ना वो less and less than, X की जो वैल्यू है less and less than R है, और ए की वैल्यू भी less and less than R है, और दोनों ही इस ब्रैकेट के अंदर हैं, तो दोनों के ऊपर सबसे बड़ा हीरो कौन होगा, आर। तो यहां पर आर भी नेग्लेक्ट हो, सॉरी एक्स भी नेग्लेक्ट हो जाएगा और ए स्क्वायर भी नेग्लेक्ट हो जाएगा। सो ये जो अन-, ये आपका आर माइनस एक्स का whole square plus A square है ना ब्रैकेट के अंदर, ये एक्चुअली कौन है, ये केवल आर है। एक्स भी यहाँ हट जाएगा और यहाँ से ए स्क्वायर भी हट जाएगा। आर की पावर टू और होल पावर थ्री बाई टू, तो ये क्या हो जाएगा, आर क्यूब। यहाँ रख दो उठा करके। So by equation one, so by ये जो फिजिक्स का एजम्पशन है, ठीक है, वो है तो है, छोटी चीज को कहना हटा कौन ध्यान दे। तो यहाँ रखो B is equal to minus L to L mu naught N I A square upon two R cube D x. इसमें किसका इंटीग्रल होगा, केवल डी एक्स का इंटीग्रल होगा और सब चीजें कांस्टेंट है, तो इनको बाहर लिख देते हैं। तो B is equal to mu naught N I A square upon two R cube और डी एक्स का integral x limit minus L से लेकर के एल के बीच में आएगी लिमिट। जब लिमिट ऑपरेट करोगे तो क्या आएगा, mu naught N I A square upon two R cube, ये टू एल आ जाएगा। अब इसको थोड़ा सा अमेंडमेंट कर लो, इसको नोट करिए, इसको थोड़ा सा इसको संशोधित करिए। देखिए B is equal to mu naught लिखा रहने दो, आई लिखा रहने दो, नहीं अभी ना लिखा रहने दो, ए स्क्वायर लिखा रहने दो। देखो ध्यान से, एन को अगर इंटू टू एल करें तो क्या मिलेगा, एन को टू एल से मल्टीप्लाई करें तो क्या मिलेगा, total number of turns into I कर दें, ठीक है, और इंटू ए स्क्वायर लिखा रहने दें, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत है, लिख सकते हैं ना। और अपान कुछ ज़्यादा दूरी नहीं बढ़ गई है, अरे ठीक है, इनको नज़दीक ले आओ, म्यू नॉट सबको लिखा है, कुछ छूट गया इसमें, और अपान टू आर क्यूब चलेगा। इसको पाई से मल्टीप्लाई कर दें, इंटू पाई से डिवाइड कर दें, कोई दिक्कत। तो mu naught N into two L को टोटल नंबर ऑफ टर्न्स लिख सकते हैं आप, लिख सकते हैं ना। आपने क्या लिखा है, एन इंटू टू एल को टोटल नंबर ऑफ टर्न्स लिखा है, और इंटू आई, और ये क्या है, कॉइल का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, इसको ए लिख दें और अपान टू पाई आर क्यूब लिख दें। इसको पहचानते हैं आप, क्या नाई न्याई नाई मतलब नहीं मालूम है, नहीं ऐसे लिखा हुआ है। ये मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट बताया गया था, तो यानी कि इसको mu naught upon two pi into M upon R cube लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। यहां पर एम क्या है, M is equal to N I A is equal to magnetic dipole moment. देखो एक एक स्टेप पढ़ते जाओ, पौड़ी पौड़ी चढ़ता जा, जय माता दी कहता था, तो प्रूफ पकड़ में आ जाएगा, ठीक है। चूंकि ये कांस्टेंट वैसे स्टैंडर्ड होता है mu naught upon four pi, तो अगर मैं ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई कर दूं mu naught upon four pi into two M upon R cube, ये बी निकला। जरा इसको पहचानने की कोशिश करो। अगर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड में जाता हूं, जरा समझिएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड में जाता हूं तो इलेक्ट्रिक फील्ड में जो कांस्टेंट था वो था one upon four pi epsilon naught. हमने बताया था फोर पाई अपान में क्यों आता है, इसका रीजन भी हमने बताया था। वो फोर पाई अपने आप नहीं आता है, वन अपान फोर पाई आने का रीजन था। तो उसकी जगह यहाँ क्या लिखा है, mu naught upon four pi. उसके एक्सिस पर जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड निकाला करते थे तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या निकलता था, two P upon R cube. तो यहाँ टू अपॉन आर क्यूब है, तो it is just like the magnetic magnetic field due to magnetic dipole. तो इसका मतलब, अच्छा मैग्नेट तो हमने यहाँ लिया नहीं था, हमने क्या लिया था, Solenoid. तो Solenoid से जो आपका प्रूफ आया वो किसकी तरह आया, जैसे कि इलेक्ट्रिक डायपोल की तरह आता है वैसे मैग्नेटिक डायपोल तरह आया। तो यानी Solenoid किस तरह बिहेव कर रहा है, एज अ bar magnet. यही तो आपसे पूछ कह रहा था कि ये दिखाओ कि Solenoid एक Bar magnet तरह बिहेव करता है। तो हमने मैग्नेटिक फील्ड निकाल लिया, अपने आप वैसा प्रूफ होकर के आया जैसा कि Bar magnet के लिए होता है। नोट करिए, ये प्रूफ करना।